टाइम एंड वर्क का इकतीसवां क्वेश्चन, एक निश्चित काम को पूरा करने के लिए ए और बी बारी बारी एक एक दिन काम करते हैं, जिसमें बी पहले दिन काम शुरू करता है। तो जो फर्स्ट डे है उस दिन काम बी कर रहा है और सेकंड डे ए काम कर रहा है। ए अकेले 48 दिनों में काम पूरा कर सकता है। अगर वह काम ग्यारह से एक बटे तीन दिनों में पूरा हो जाता है तो बी अकेले उसी काम के चार गुने को कितने दिनों में पूरा कर सकता है। तो जो अल्टरनेट काम हो रहा था वो ग्यारह से एक बटे तीन दिनों में पूरा हो गया। अगर मान लीजिए ये बारह दिनों में पूरा होता तो बी ने छः दिन काम किया होता और ए ने भी छः दिन काम किया होता, पर ये क्या है ग्यारह सही एक बटे तीन दिन, यानी बी ने तो छः दिन काम किया पर ए ने पाँच सही एक बटे तीन दिन काम किया, यानी सोलह बटे तीन दिन काम किया। ठीक है, अब ए अकेले ये काम अड़तालीस दिनों में कर सकता है, तो हमने टोटल वर्क मान लिया अड़तालीस यूनिट्स का। ठीक है, टोटल वर्क को टाइम से डिवाइड करेंगे तो एफिशिएंसी आ जाएगी एक ही वन यूनिट पर डे। अब एक यूनिट से सोलह बटे तीन दिनों में जो ए है उसने कितना काम कर लिया होगा, सोलह बटे तीन यूनिट्स का। ठीक है, तो रिमेनिंग वर्क कितना बचा, अड़तालीस हमने टोटल माना है, सोलह बटे तीन काम हो चुका है, सोलह हमने कॉमन लिया तो नौ माइनस एक बटे तीन यानी आठ बटे तीन, तो सोलह गुणे आठ बटे तीन ये रिमेनिंग वर्क हो गया। ये किसने किया होगा, ये बी ने किया होगा छः दिन में, तो बी छः दिन में कर रहा है तो यहाँ से बी की एफिशिएंसी पता चल जाएगी। काम है सोलह गुणे आठ बटे तीन और छः दिन में कर रहा है, सिंप्लीफाई कर लीजिए तो ये चार और ये तीन यानी सोलह चौको चौंसठ बटे नौ, तो ये चौंसठ बटे नौ बी की एफिशिएंसी आ गई। अब बी को अकेले चार गुना काम कराना है, काम कितना है अड़तालीस का, अड़तालीस का चार गुना किसको कराना है, बी को कराना है, और बी की एफिशिएंसी है चौंसठ बटे नौ, तो ये बी का समय आ जाएगा। ठीक है, वर्क डिवाइड बाई एफिशिएंसी से सिंप्लीफाई कर लीजिए, चौबीस, तो बी अकेले उस काम के चार गुने को चौबीस दिनों में पूरा कर लेगा। ये क्वेश्चन आया था SSC CGL tier one दो हज़ार अठारह की सात जून दो हज़ार उन्नीस की सेकंड शिफ्ट को।